आज हम आपको बैदनात संजीवनी वटी के बारे में जानकारी देंगे बैदनात संजीवनी वटी के बारे में जोकी परमुक विश्रोदी आईरवेदिक उशद्दी है संजीवनी वटी के एक दो नहीं बलकि केई रोगों का इलाज करने में उपयोग किया जाता है साप के काटने पर विश्च को खतम करने के लिए भी संजीवनी वटी उप्योग में लाई जाती है या किटानू और बुखार को भी ठीक करती है संजीवनी वटी एक गुनकारी उचद्दी है जो कि विभिन परकार के रोगों में कार्ये करती है जैसे बुखार में मूतो प्रोगों में पेट रोगों में तो था मौसमी बुखार या पेट खराब होने के कारण होने वाले बुखार को ठीक करने में संजीवनी वटी मतदगार साबित होती है लगतार बुखार का बना रहना या फिर मुती जरा रोग में संजीवनी वटी की एक गोली को लोग के पानी के साथ लेने से विशेश रूप से लाप मिलता है संजीवनी वटी के गटक की बात करे तो इसमें विडंग शुन्ठी पीपली आमला निभी तक बच गुड़ुची भलातक शुद्ध वतसनाग गोमूत्र इन सभी जड़ी वूट्यों को एक साथ मिश्रित कर संजीवनी वटी का निर्मान क्या जाता है संजीवनी वटी को मुख्यत है बैदनात, डावर, दिव्यफारमेशी, दोत्पेशवर, आदे, बड़ी बड़ी भारत में कमपनी इसका निर्मान कर बजार में बेशती है संजीवनी वटी का उपयोग मूत लोगों में वहिग किया जाता है जिन लोगों को पेशाब कम आने की समश्या होती है वह लोग संजीवनी वटी का इस्तिमाल कर सकते है इसके सेवन से पेशाब साप आता है ऐन्यमित खान पान की वज़े से पाचन तंत्र से सम्मंदित समस्या होती है जिसमें पाचन केरिया ठीक से कारिया नहीं कर पाती और अपच्छ हो जाती है इसके अलावा पेट तर्थ, दस्त की समस्या, पेट में भारीपन, उल्टी होना आदी में लाबगारी है उल्टी रोखने वे दस्त बंद करने में यह वटी बहुत लाबदायक है अगर आपको साफ काट ले या कोई कीड़ा, पिच्छू, कान खजुरा, आदी का जहर आपके सरीर में चड़ जाता है तो यह वटी इस जहर को खतम कर एक विशेश रूप से लाबदायक करने में साहक है संजीवनी वटी एक महा उशद्धी है जो विशेश रूप से सरीर से जहर उतारने का काम करती है संजीवनी वटी की एक से दो गोली दिन में दो बार खाना खाने के बाद गरम पानी के साथ अपने चिगित्सक की देखरेख में आप इसका परियोग कर सकते हैं तथा अपने जीवन को बचा कर एक विशेश रूप से आप लाब उठा सकते हैं अगर आपको हमारे चैनल दोबारा दी गई जानकारी अच्छी लगती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने सहयोगी और रिस्तेदारों को इस वीडियो को सेयर कर सकते हैं धन्यवाद